हाई दोस्तों, मैं गौतम कुमार, आप सभी के लिए फिर से प्रेसर सेंसिटिव सिस्टम्स इंडिया लिम्टेट पे चर्चा करने वाला हूं उससे पहले उमीद करता हूं कि आप सभी अपने अटिटिव के अनुसार अपने जिन्गी को खुसाल पुर्वक जीर है और अपने बेवार को इस परकार बनाया रख है ताकि किसी भी जीव जन्तु को कोई विदिकत परसानी नहीं हो रही है प्रेशर सेंसिटिव सिस्टम्स इंडिया लिम्टेड में एक खास बात देखने को मिली है जो की काफी अच्छा है इस स्टॉक के लिए बाकी इन्वेस्टमेंट अपने बुद्धिविवे के अनुसार और सूज-बूज के अनुसार ही करिए दोस्तों प्रेशर सेंसिटिव सिस्टम्स इंडिया लिम्टेड जिसका की शेयर प्राइस आर्ट रुप्या दस पैसा बीएसी इंडिया डॉट कम यानि की बंबे स्टॉक एक्स्चेंज पे इसका लास्ट शेयर प्राइस है इसमें लास्ट अपडेट नियूज एक साथ 2024 का ही है इस सेयर में जो की सबका सोच होता है कि एक खराब आदत किसी भी सेयर का पर्मोटर का होल्निंग नहीं होना तो वो चीज इसमें बिदमान है बाकी पबलिक के पास में 100% सेयर है बट एक खास जीज जो देखने को मिल रही है अभी पांच जुलाई 2024 सोला सो बजे का अपडेट है जिसमें कि क्वांटिटी ट्रेडेड हुआ 3,88,603 जबकि डिलेवरी में उठाय गया 2,58,400 यानि कि डिलेवरी परसेंटेज जो है काफी अच्छा है 78,64% यानि कि ये इस सेयर में ये दरसाने को त्यार है कि इसमें हो सकता है कि अपर सरकिट भी लग सके 100% तो नहीं बोल सकते हैं लेकिन 50-50 चांस है बाकि इन्वेस्टमेंट अपने बुद्धिविवे का अनुसार और सुझभूज का अनुसार ही करिए दोस्तों मैं विडियो बनाता हूँ Only One Knowledge Purpose जो आपको एस्क्रीन पर दिख रहा है Screener.in website का नाम है इस पर कुछ मुखे, खास बाते देखने के लिए तो Current Price 8 रूपया 10 पैसा है और Book Value 13 रूपया 40 पैसा है Book Value से काफी नीचे में ट्रेट कर रही है Market Cap 120 करोड का बहुत ही छोटा कंपनी है Market Cap के मामले में और ROC 114 परसंट और ROE 114 परसंट दोनों ही सेम है और PE 0.85 यानि कि इस शेर से यह उमीद लगाया जा सकता है कि इस शेर का प्राइस बढ़ेगी ऐसे जैसा कि प्राइस चाट आपको देखने को मिल रहा है तो इसमें ऐसा लग रहा है जैसे कि अभी Consolidate Mode में जा चुका है शेर बट सामने First Quarter का Result आने वाला है तो इसको भी ध्यान में रखना चाहिए Consolidate Mode में रहेगा या Uptained बन जाएगी इस शेर में Peer Comparison के मामले में यानि कि समझ लिजे कि एक तरह से इस छेत्र में काम करने वाला Company मुझे तो यहीं समझ में आता है तो देख सकते हैं कौन-कौन सी Company है जिससे का PE काफी ज़्यादा है और share price भी बहुत ज़्यादा है लेकिन सबसे लोग में PE इसी का है यानि कि Pressure Sensitive Systems India Limited का है जो कि PE पॉइंट में है 0.85 और price भी 8 रुपिया 10 पैसा यहां पे सो हो रहा है तो काफी नीचे में अभी यह share मिल रही है बाकि investment अपने बुद्धिविवे का नुसार और सोजबुज का नुसार ही करिए दोस्तो इस जगे पे ध्यान में रखने वाली बात है दिसंबर 2021 से ले करके दिसंबर 2022 तक कोई भी sales कुछ भी इसका expense यह सब देखने को नहीं मिला है लेकिन मार्च 2023 से ले करके मार्च 2024 तक का जो result है काफी अच्छा है बेहतर है मेरे समझदारी का नुसार बाकि आप लोग देख सकते हैं और समझ सकते हैं वन यहर का result अगर देखते हैं तो देख सकते हैं मार्च 2024 जो की closing year था उसमें sales 41 करोर का था वहीं पे मार्च 2024 का closing year में 349 करोर का sales हो गया काफी अच्छा year on year basis पे sales growth देखने को मिला है वहीं पे expense growth भी काफी ज़्यादा है याने कि बहुत अच्छा है और operating profit भी उसमें growth ये सब क्या पच्छा थोरा सा कम देखने को मिला है और यहीं पे EPS में अगर growth देखते हैं तो मार्च 2023 का पेख्छा मार्च 2024 में काफी अच्छा EPS आया 9 रूपिया 54 पैसा जहांपर की 2 रूपिया 69 पैसा था तो 9 रूपिया 54 पैसा एक साल में अगर एक share पे 9 रूपिया 54 पैसा इंकम करता हो और share price 8 रूपिया 10 पैसा 8 रूपिया 20 पैसा के लगभग में चल रहा हो तो मेरे समझ से तो share price undervalued ही है बाकि investment अपने बुद्धिवियका अनुसारी करिए दोस्तो balance sheet में भी कुछ देखने का बात है जो कि मार्จ 2023 में इसके पास रिजर्ब 34 करोड का था वहीं मार्CO 2024 में 184 करोड का हो चुका है काफि एच्छा growth देखने को मिला है reserve में भी other asset में भी बृद्धि देखने को मिला है जहांपर के 59 करोड का था मार्च 2023 में वहीं पर मार्च 2024 में से हो चुका है इन्वेस्टमेंट बराबर ही है सेम है दो करोड का दो करोड का दो करोड ce कि इसमेअ प्रिक्स एसेट मार्च में एक करोड का देखने को मिल रहा है हुआ इस कम्पनिय मोख़े का कारीया है यानि कि बनाने का कार्य है कि इस चीत्र में आपको कुछ जगह पर दिख रहा होगा प्रेसे संसेटिव एड़ेसिव टैप्स से संबंदित तो यही है साल्ट एड़ेसिव टैप्स अब बाकि आप सबस्द आप लोग समझ सकते हैं कि किस तरीके का इसका बिजनेस है और क्या हो सकता है इसका फ्यूचर कैसा हो सकता है बाकि मेरे आपटिय आनुसार तो इसका फ्यूचर ब्राइट्नेस है बाकि investment अपने बुदिवीविक आनुसार और सूझबुच के अनुसार ही करिए दोस्तो फिर मिलते हैं next वीडियो में नए अंदाज के साथ धमाकेदार इश्टॉक के साथ में तद तक के लिए नमस्कार साथियो